हम लोग ने क्या देखा था तो last class में I think हम लोग हमारे local storage के case में login तक पहुच गए थे हैं हम लोग हम ने successfully login तो इन सब आपने करना किया तो कुछ बार में उसके home page पर पहुचाना है पहुषाना है तो वैसा थे अपन व करने के लिए वैसा आपकाा इë वो दिखना है आपर ध्यान से तो जैसे कि आपको दिख रहा है यह जो आपका पेज हैं, जैसे है पहले को introducer पी है तो हमें क्या ही पोई घान से क्साच ही अब से तो अब अपन नाम दे दिया, अब ये एक प्रोफाइल पेज आपका बन्या अब जो पर पड़ा हुआ है, तो पर इस पेज पर आपको करना किया रहेगा, तो यहां पर आपके पास में जो भी उपर के options रहेंगे ring अवे सब करेंगे कर देखें को डॉप्क अपन को आते हैं यहां यहां ने के आनके बाद में इतने भी आपको options नि कती ही आपने सारी चीजस्जों को यहां से गते हैं, भी हैं, फो अर रहें हो सोचन को भी यहां सä हटा दिखने, तो यहां पर सिफ आपके पास में अभी इनिशल लेवल पर अपन सिफ दो ही option रख रहे हैं यहां पर आया एक home page का तो अपन रखते है क्योंकि मैं उस पर click करूंगा home page तो अपन index पर पहुँच जाएंगे यहां पर रइट तो मैंने यहां पर लिख दिया है index.html अब लेकिन इसमें भी ऐसा होगा कि अगर आप उसके प्रोफाइल पेज पर ही जा पाओगे आप जब लॉगाउट कर दोगे तब फिर आप वहां से बाहर निकल पाओगे तो अगर बात किरेब क्या और कैसे तो अपना आते हैं यहां पर और यहां आने के बाद में अब इहा यहां तक को अपना आ गए मैंने इंडेक्स लिखा और इंडेक्स.html लिखा अभी दो डॉक्टर्स का पेज है तो यहां पर आकर मैंने सिंप्ली लिख लिए क्या लिस्ट यहां या मैंने ऐसा लिख लिए है व्यू लिस्ट या फिर अगर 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 बात करें कि लॉग करने के बाद में मैं अपने होमपेज पर गया और होमपेज पर जाने के बाद में अपने उसको ऑप्शन दे देते कि आपको करना क्या है तो यहां पर मैंने लिख गया है व्यू लिस्ट है ना अपन लिस्ट दिखाना चाहते है अगर आपको और उसमें प्रोड़क्ट पर जो कि cauliflower ऑपके my script पर था जब यहां आने के बाद में अगर अबन देखें तो यहां आने के बाद में आपने सब कुछ शेक किया यहां पर आपको object मिल गया अब इहां अगर आपको object मिल रहा है तो आपको कहां जाना है तो अगर आपको शके अगर आप Parce जाना है तो आप से प्रोफैल वाले पेज पर जाले करते हैं आपन आते हैं वापेश से यहां पर इस Profil.html पर इस है रन किया जैसा कि आ λέ आपके आपने इस पूरे URL को क्या कर लिया, copy कर लिया, और copy करने के बार में आप क्या करेंगे, तो आप यहां पर आए, और यहां आने के बाद में आप अपने इस script उपर आएंगे, और script उपर आने के बार में आपको पता है यहां पर, कि आप यहां पर क्या लिखेंगे, पिसमेल इपर इमेल आईडी और पासवर्ड इसर इंच कर दिए कि अब इससे होगा क्या तो आते हैं वह आपर और आपने इक पर स्काइब करते हैं विजा से आपको दिख रहा है यहांपर मैं Homepage पर आया Homepage पर आकर नहीं यहां पर ओपर लॉगिं को option है login पर आने के बाने क्या क्या करा मैंने लिखा यहां पर and glued at the rate gmail.com अपने हां पर आये आए मैंने लिखा and ride 123 तो आप लेकिन यहां पर आया है आप अपने पास लोग इंडरेट था या फिर नहीं कि अपन क्या सा रहे थें यहां पर अपने को मिलना क्या सही यह था अपन यहां पर आया है तो उसने e-mail ए- Cindy и password देने के पाद में अगर आपन O B J की बात करें तो I think वो O B J की भी value print तो करेगा ही सही जोकि यहां से उसको मिला है तो मैंने आप लिखा है alert और alert में मैंने लिखा है यहां पर O B J या मैंने लिखा है आपर email और email में अपन क्या करेंगे है आपर O B J dot email लि緯 पास्वर्ट absorption किपार क्या हैं टश्यम किया हैपने काच हैण पास्वर्ट में अइसा कुछ अपर रहा है मैंने आपका है यहां फर्ट से रहा है लोगईन कोस्तित यहां पर मिला मैंने ब्लोगिन किया छुआ अज़िखा मैंने ट्थ्यक्त अधर हैं तू ट्री मैंने आपके लॉग इन यहां पर मिला ने ओके किया कि अब यह बाकिकी नीचे की चीज़ें नहीं चला रहा है आपके यहां पर यहां से बाहर आ रहा है यहां से क्यों लॉकल्स्टूरीज.डट अपने पास में अपर दीके रखा हुआ है रहा है यहां आने के बाद में यहां आने के बाद में मोच लॉग इन पर तो आ रहा है अपने लॉग इन पर क्लिक किया अपने लोगिन किया, तो यहां से वो यहां पर तो आया, यहां पर email ID और आपकी password, यह भी उसने print किया है, फिरेंट करने के बाद में, अपने क्या करा है, हाँ पर LocalStoint.GetItems, Entrys, यह भी अपने आपे रखा है, यह रखने के बाद में, अगर अपन. बात करें data तो अपने यह पर कर रहा है data.find और data.find के बार में अपने क्या कर आए है आप obj और अपने अब लिखाए कि एगर obj.email.e होता है तो अगर यह होता है तो अगर यह होता है तो वह आपको obj देगा और अब आपके सीव दैजू करते हैं और यहां पर अपर इक काम करता है। मैंने लिखा है अलेर्टियाम अलेर्ट है किया वीजै कि सेव करते हैं और एक और चीज्य कि क्लापन को लोगिन करवा रहे हैं अफने काम करते हैं यहां पर ले पीच पे कि आए अशर दिम पहुचून में नहीं पहुचाया है और अपने यहीं पासवर्ड लिखा हूँ है आई अई डी में पासवर्ड लिका इडी में इमेल लिखा हुआ है यहां से जब वो आएगा तो अपनों कहां पर पहुचाएंगे तो कि अपने काम ऐसा भी कर सकते हैं कि यहां लॉग इन होकर आता है अपनों उसको कहां पर पहुचा देते हैं अपने प्रोफाइल वाले पेज पर अब ऐसा भी कर सकते ना अगर उदर से ट्रू आया है तो अपन उसको यहाँ पर भी पहचा सकते प्रोफाल.html पर उसकेस में फिर अपने को यहाँ पर ऐसा नहीं करना पड़ेगा कैसा जो अपने माय स्क्रिप्प पर अपने लिखा हुआ है विंडो डॉकेशन डॉकेशन ड से लेंगे और नहीं क्या कर देंगे यहां पर तो यहां पर आए अलर्ट ऐमेल और पासवर्ड इस राउ लेकिन उसके भी पहले अगर अपन देखें तो यहां पर वी अपना प्रिंट होना चाहिए। अपने इसको refresh करते हैं लॉग इन पर आने के बाद में ने क्या करा है यहां पर मैंने लिखा एंडुरेव एडरेट बन टू सॉरी एंडरेव डूट कॉम यहां पर आई लिखा एंडरेव एडरेट 123 मैंने आपके लोग इन यह तो आया, alert, उसके बाल में object, object आये आपके पासके उसके बाल में email, अब email में आपको कुछ नहीं आ रहा है आपको प्रिंट करकर नहीं दिया को क्यों कुछ print करकर नहीं दिया क्योंकि उसने कहीं ऐसा को नहीं आपको झालना हो अब इक चीज और यह नोटिस कर सकते हैं कि अभी तो find नाम की method है तो हो सकता है उसने आपको यहाँ पर array form में दिया हो तो उसके लिए अगर अपन देखें यहाँ पर अगर मैंने लिखा यहाँ पर जीरो और मैंने यहाँ पर लिखा जीरो अपना आते हैं वापे से यहाँ पर एक बार मैं वापे से आता हूं यहाँ पर एक बार अपन फिर से लॉग इन करते हैं लॉग इन में लिखा है यहाँ पर क्या एंड्रेव यहां पर आगा मैंने लिखा है यहां पर आए आपने करा ओके ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट ठीक है बट उसने पहले जो इमेल और पास्वट दिया था उसने वो भी नहीं दिया अपने को तो उसके अलावा अगर आपन देखे तो ठीक है आपको ऑब्जेक्ट तो मिल रहा है जो फाइंड नाम की मैठड है उससे आपको ऑब्जेक्ट तो मिल रहा है मैंने यह इसलिए लिखा था यह देखने के लिए कि क्या कहीं वो आपको एरे रिटेन करकर तो नहीं दे रहा है अगर हम उसे यहां पर रोपकर भी रखना चाहे तो अपने काम ये कर सकते है कि कि आप रोकर भी कैसे रखेंगे रेलोड हुई जाएगा जैसे आपने उसको प्लिक किया है तो रेलोड हुई जाएगा या एक काम और कर सकते हैं अगर टेस्ट ही करना है अपने प्रोफाइल भी ना लिखते हुए अपने यहां पर हैश लिख दे उसको सेव किया और अब यहां पर आका मैंने लिखा एंडव एड़ड जीमेल .com नहीं लिखा हैं यहां पर एंडव एड़ड बन टू थी मैंने करता लॉगएन और यहां पर आये ऑब्जेक्ट kई मेल पास्षवर्ड ठीक है और यहां पर दिखहें के अक तो कुछ प्रिट करकर नहीं दे रहा है यह जो आप आप अगर आप अगर अगर इस वह पर उसको आपड़ेट मिल रहा है और वह आपड़ेट मिलने के वज़े से ही वह आपको नेक्स पीज पे लेकर जा रहा है अब अब आपड़ेट वह आपको मिल रहा है और वह आपको नेक्स पीज पे लेकर जा रहा है तो अपन आजाएंगे अपने अपने प्रोफाइल.html पेज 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 पे अब एक पर यह भी देख लो कि अगलत एमेल आईडिया और पासवर्ट डाला है तो उस केस में क्या ह अब यहां पर आये undefined वापिस से अब उसी पेज पर रख दिया है यहां तक आप सभी को clear होगा अब यहां से आपने return true करा है return true करने के बाद में यहां पर आपने के लिए इमेल आईडिया पासवर्ट रॉंग था तो उसने वह आपको दिया भी नहीं कि इमेल आईडिया पासवर्ट रॉंग है अना उसने if undefined के बाद में नहीं तो उप्रेट में तो उसको अंडिफैंड ही मिले ना इस जगे तो अब इस जगे पर अगर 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 डिफैंड आया थो उस हथाप से उसने अन डीफैंड तो प्रिंट कर दिया अब यहां पर वो बीजे डॉट आपका इमेल प्रिंटी नहीं करवा रहे हैं तो डुसरी चीज यह कि यहां पर अगर अगर अन्दिफाइंड है तो रिटर्न ट्रू करें और अगर नहीं तो यहां से क्या करें एल्स में अलर्ट दे अब अलर्ट यहां पर प्रिंट ही नहीं कर रहा है और उस ने शाहिए तक अंडिफाइन यहां से रेटिन कर दिया है कि अब ऐसे देखा जा तो यह ओबीजे डॉट इमेल यहां पर प्रिंट होना चाहिए था अपना बढ़ आपको उफ्जेंट मिला है तो उस केस में उस ओब्जेक का प्रिंट का टो होना चाहिए अगर आपको ऑबजेक्स केट अक रहे था लिख कि दिखो Wy अबने यहां पर आना लिखा एंडुव at the read gmail.com जेखंट और राइड भी प्रिंटर नहीं हो आओ शाए तर्ग रिलोड में श्केए सकते हों कि सैंद दोकुमेंट राइट अपर अपर आपको उस पर लेकर जा रहा है आपको प्रोफाल पर लेकर जा रहा है इसको तो अपन ने हटाया है यहां से और अपन ने इसको भी यहां से हटा जिया यहां तक क्लियर है कि एक काम आप यह भी कर सकते हो कि इस अपने find नाम की method लगाई है इस find नाम की method की जगी है अगर manually check करना चाहे तो अपन वैसा भी कुछ कर सकते है नॉर्मल लूप से भी check कर सकते है, नॉर्मल लूप से चेक करना है यह क्या है क्या है और इंडेक्स पार मैं लिखा है यहां पर data आप data की case में हमें क्या करेंगे हैं आपर tut data की case में आपर लखेंगे कि if में क्या करेंगे यहां पर data of यहां पर क्या आएग आपके पास मेndex data of index dot आ पक्या लखेंगे आपर email अगर equals तो, pilgrimage गहां टूप अगर उक्वास2 किस सेभी आपको चेकas करना है जो आपके पास में email आया है email.value उससे चेक करना है and end और आप यहाँ पिया करेंगे data of index है ना dot आप क्या लिखेंगे यहाँ पर password है ना data of index of password और आप यहाँ पिया लिखेंगे यहाँ पर simply अपना condition check है यहाँ यहाँ पर मैंने condition checked लिखा यहाँ यहाँ पर आपन क्या करेंगे यहाँ पर आपन क्या लिखेंगे आपने लिखेंगे यहाँ पर password dot value यह मैंने ऐसा लिखा कि अगर यह ऐसा होता है तो आपन ऐसा कर देंगे और फाइनली फिर इसके बाद में क्या कर देंगे यहाँ से ब्रेक भी कर देंगे यहाँ से इसको ब्रेक कर देंगे ब्रेक कर देंगे तो उस लूप कि क्या और अगर नहीं तो पूरा लूट चलकर फिर बहार आएगा अब पास्वर्ड डॉट वैल्यू रेट अब ऐसा लिखने के बाद में अपन क्या करेंगे आपर तो सब को सही होता है कि अगर डीटा-इंडेक्स-वर्ड यइ अगर यह beside यह तो आया करेंगे और अगर आप छीजवार कर लेते हैं आपर एक फिलेक भी मैंनेज कर लेते पिर मेंने आप लिख लिया एक was too क्या कर देंगे यहां से अपना अब यहां पर अगर फलेक की वैल्यू होगी और यहां और वो false होगी अपन क्या बूल देंगे email ID और password is wrong और उसके बार में आपन यहां से क्या करवा देंगे तो यहां से अपन करवा देंगे return और return में आपन क्या करवा देंगे यहां पर false कि अब यहां ने ऐसा को चल के दिखेगा आपको आपने सेव किया सेअफ करने के बार में आप यहां पर आे यहां आने के बार में आपने करा वाफ। से पीछे आजाते हैं आपने ओके किया condition checked मतलब आपको enter मिल गई एंटर मिलने के बाद में अब आप देखते हैं ये email या उसको भी देखते हैं और दुसरे पर password हो और आफट आपा गए यहांreiben टुर्ट छाहिए निच dad आपके काम करें आप यहां पर आए आप इसको कॉपी किया इस पर आए यहां पर और यहां आने के बाद में आप इस पर प्रिंट करकर देखना चाहें आपन यहां पर देख लेते हैं एक बार कर आए यहां पर देखे कि आपने इमें क्या मिल रहे हैं पर और अब्जेट और उससे आपने यह पर वाल्यू निकाली है document.getElementById Email और email.value अपन जनरली चेक तो बैसे ही करते हैं और अगर आप यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर आपने आपने जो print करवाया है अच्छा एक चीज एक गड़बड यह कर रहे हैं पन शाहिद तक कि यहां पर मैं कॉमा लगा रहा हूँ कि आप लॉग इन पर आए यहां पर आए कंडिशन चैट तो अच्छीज ठीजिए गड़ा रखना पड़ेगा है ड़स स्कती हैं और आप सर्थ प्लस लिक्सकत गाम करता है। आप जावात कि बात क्लिवा की अगराइब आध्र वह ना डогाते हुद निए अलर्ट था तो आपन वो अलर्ट के अंदर है वो कंसों की तरह समझ के उसको पॉमा लगा के चल रहे थे इसके वज़े से वो प्रिंटिन नहीं करवा रहे है तो आपको इस चीजे चोटी-चोटी चीजे याद रखना है रही तो उसमें इतना टाइम गेस्ट होता है तो यहां पर यहां पर पासवर्ड आ गया है और अपन यहां पर आ गया रही अपने को गया करना है तो आपने को आप विउ लिस्ट करना है यह अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो पूरी लिस्ट दिख जाए और वह भी टैबिलर पॉम में अब जितना भी इस पूरे प्रिंट करवा लेते एक प्रिंट करवा लेते एक टेबल ओपन करवा लेते है और उस टेबल पर पूरा डेटा यहां पर दिखा देते है ताकि उसको पर अपन करण ऑपर करवा पाए तो अपने प्रोफाइल वाले पेज पर आने के बाद में अब करेंगे क्या तो प्रोफाइल वाले पेज पर आन है ना देखते हैं आपर कैसे आउट्पूट मिलेगा कि यहां तक आ गए पर यह समय ने हटा दिया देख लेदे इसको एक बार सेव करके चला कर अपनि यहां पर आए मैंने से रिफ्रेश किया तो यहां दिख रहा है यहां अपनि यहां पर क्या करेंगे तो यहां आने के बाद में यहां आपका यहां तक तो यहां पर यहां पर हो है तो यहां पर यहां पर आपका इन तों उख रहें Kanos लेकर आए इस नेटा करोगे रइज़ित तो यहां पो एक पिसे टाहिभर कार olhos आपके पासमने ऐंगे यहां पर जैसनignant यहां पर आपके बास में पूरा डेटा आगया अब पूरा डेटा आने के बाल में अब आप करेंगे क्या है यहां पर तो अब यहां पर अपने को अब पूरा डेटा महाँ पर डिस्प्ले करवाना है उसके लिए अपन करेंगे क्या तो अपन आ जाते हैं यहां पर लिखते हैं सबसे पहले फॉर्लू पर करेंगे क्या तो फॉर्लू पर मैंने लिखा है यहां पर वैर में क्या है यहां पर तो वैर इंडेक्स और यहां पर म और इंडेक्सिंग डेटा के बाद में अगर डेटा ऊपिंडेक्स अपन् प्रिंट करी वाता थे सारी सीवां टो आपकी होई है कि आपको काम करते हूं इसके भी पहले यहां आपर मैंने क्या करा है मैंने लिखा यहां FR वैया टेबल तो आपने टेवल का इस्ट्रक्चर क्रियेट करते हैं सबसartiा क्रियेट करने के लिए वापको क्या लिखना पड़ेगा टेभल अब टेबल के अंदर आप क्या में लिखेंगे अपर टीर को बंट केre Bu Recht क्या करेंगे आपके लिखेंगे आपर हर एक टीर के क्या था ? आपके पास में यहाँ है यूजर नीमाद का यहाँ है तो मैंने इसको इस्ध किया अप पासवर्ड के बार में क्या था यहाँ पर द शूर नीम Colonie कॉंटेक्ट कॉंटेक्ट भी था त्या रहा था यूजर नेम इमेल पासवर्ड पासवर्ड की बाद मता सर्विसेस को पास्वर्ड की बाद में था सर्विसेस के बाद में फिर क्या था क्या नहीं वबिस कहां से था तो सर्विसेस के बाद में आपके पास में था जेंडर था इधिंक अगा अग्व क्यों तो कि श्रॉड ज़्यों करें था कुड़ कर दो कि यूजर नेम आगे इमेल पासवर्ड ना मैं फिर स्रविसे ड़ाग्या पिर कॉंटएक अपनी यहां पर आकर मैंने क्या लिखा है सेटसीओं एक कॉंटेक के बार में पर क्या रखा ओवा है यहां पर आपके पास में जैंडर होपी इस टे जैंडर होबीज एडरिस ओर ज् он एडर डेट ह्श Treyaan जैंडर कि मदर्द होब्र होबीस और होबीस्ष की बार में आप चली देखेंगेगे यहांपर एड्रेस यह आपने ऐसा कुछ लिखा है यहां पर अभी ऐसा लिखने के बार में करेंगे क्या तो आपने यहां पर आए यहां आने के बार में आप क्या करोगे तो मैंने आप लिखा है टीबल ठीकिए आपन क्या करेंगे यहां पर तो यहां पर क्या करेंगे यहां पर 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 यहां पर यहां पर क्या करेंगे यहां पर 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 लिख लिखेंगे double quotes और पिराप लिखेंगे plus plus और फिर आप यहांप है data of इंडेक्स लिखेंगे यह पे तो आप लिखेंगे यहांपर यूजरने उसके फाल में आप हो सीरेल नंबर प्रेंट करवारे थे ना अप्र अब यहांपर आफ लिखेंगे क्या, तो सबसे बिले अगर आपने को ऐसा फ्रिंट करवाना है अब यहांपर आए और यहां पर आखर आ पन लिखेंगे फिर index plus one अब ऐसा कुछ mention कर देंगे, अब यह तो मैंने ऐसा कुछ लिखा, अब इसके बाद में यहांपर क्या आएगा अगर मैंने ऐसी यहां पर कॉपी किया है जो आगर पर पेस्ट करदों सही है और त्यार है ना आपका टीडी क्लोज हुआ फिर दूसरा टीडी ओपन हुआ अपन यहां पर आगए यहांपर मैं क्या लिखूनगा रिखूनगा data of index.username अपने क्या किया, copy किया और यहांपर उसको paste कर दिया अब username के बार में क्या था? email email के बार में क्या था? password password के बार में क्या था؟ सर्विसेश के बाद में पॉन्टक्ट के बाद में डेट के बाद में होबी इसके बाद में यहां पर अपने रो भी कंप्लीट हो गई और यह सब कुछ होने के बाद में आप यहां से बाहर निकलोगे यहां पर लिखोगे टेबल प्लस इक्वल्स टू और आप यहां पर आपन क्या करेंगे टेबल को क्लोज करने के बाद में आप क्या करेंगे यहां पर आप अब यहां पर के बाद में करना क्या पड़ेगा अब यहां पर लिए के इसमें ब्योगार डिया बॉड़र बॉडर में आपको क्या लिखना रहेगा है फिर वन पर से बाद में सेल स्पेसिंग उसको अपन कितना करेंगे जीरो और अपने याप यह लिखने को मिल रहा है अब इसके लिए अपने को करना क्या पढ़ेगा यहां पर थोड़ी सी स्टा क्या पूल पर हूं कि सीरियल नंबर 01 1121 यह ऐसा रहा है तो अच्छा यह कॉनकेट हो रहा है ना यह पहले भी दिक्कत आई थी ने एक बार अब नहों क्या करना पढ़ेगा इसको यहां पर तो इसको अपने हो बनना हो पढ़ेगा आप यह आर्स पार्स एंट कि अब लेकिन यहां पर अपने को थोड़ा सा इसको मैनेज करना है तो अपने काम करते हैं इस टेबल में टेबल की जो विट है उस विट को पन कितना कर देते हैं आप तो विट को पन करते हैं आपर 80% कि अपने काम और करते हैं पर जो सेल पेडिंग है इसको करते हैं ट्वेंटी इससे हो रहा है कुछ जो उसको पर सेल पेडिंग अगेरा कुछ भी नहीं लग रही है कि अबने स्क्रिप्ट में लिखा है ना इसको आप यहां पर एक बार देखो अगर क्लास लगा नहीं हो प्लास हैं पर लगे ही क्या बूट स्ट्रेप की कि आइज ज्यादा बड़ी नहीं होगी है अब यह प्लास अगर लगाओं तो इतना बड़ा बड़ा ही दीखेगा यार यार तो अब यहां पर आगए अब यहां पर आगए यह सेल प्रेटिंग वगरा तो नुश काम भी नहीं कर रहा है तो इसको तो घटाई रहें देखेगा यहां तक तो बनाए अब यहां तक आने के बाद मैं अगर अपनों फोड़ी सी सब्सक्राइब यहां तो मैंने यहां पर कर रहा है ब्यार लिखा यहां पर क्या मैंने यहां पर सेंटर लिख दिया और उसके बाद मैं जो टेबल दिख रही है आपको यहां पर स्क्रिट के बाद मैं आप एक काम यह करें यहां पर भी यार लगा लगा लिए अब अगर बात करें कि यह तो अपन ऐसा करा है इसके अलावा एक चीज और अपन देख लेते बले अगर देखना हो तो मैंने आपर डेव लिखा और मैंने आपर डेव को क्लोस किया और अब अगर अपन इस डेव की वेट को अगर कम करें कर दिया अब में आपर 50 परसेंट आपर 80 परसेंट और मैंने आपर कर दिया में आपर कर दिया मार्जिन मैंने आप इसको क्या कर दिया है तो पेडिंग तो पेडिंग तो पेडिंग तो अंदर के बीच में आएगी ना उसको तो कंटेंट पर नहीं आएगी कि सब्सक्राइब अब इसमें आपको करना क्या है यह तो आपको यह चीज करना है कि यहाँ पर आपको डीलीट और अप्डेट को अप्शन दोगे कहां पर अपर अप्शन देने के लिए यहाँ पर यहाँ पर हैसा कुछ करना पड़ाएगा कि kier i Ward 4 यहां पर आतने एसा लिखा और यहां यहां लिखने के बाद में क्या लगणा पढ़ेगा यहां पर आपकों यहां पर एंखर लिए पर यहां यह न जाना है वह देखेंगे अपन और लेकिन यहां आपको क्या करना पड़ेगा तो आपको यहाप फिर से एक और क्या रहेँगा टीडी ऊपन और आपको क्या लिखना रहेगा ती डी क्लोस और इस Sp Triple के अंदर भी आपको क्या लिखना रहेगा एंकर आपे अपकर ऑपर यह वर ङंदर रहेपक झाहँगे अपर एक बलाद पॉसके उपर उपको यह पर देखना रहे 받아 यहां पर भी आपको लिखना रहेगा फिर ठीएच लो आप लीए प로śnie है अप्डेट एक यहां पर आप करेंगे लिए और आप एक काम यह भी कर सकते हुए यहां पर उसो अल्द कलर में देना है तो आप कलर वगरा स्टाइल वगरा दे देना है यहां पर स्टाइल कि देखिये क्या करूंगे अपर यहां पर आपको देखना है औरrup कैसे देख कर एएude पर यहां है वारा कीया कर लिए जिलल्क नए रजिसर्चेशन करते बाबनंने के लगा दो कि यहां पर लिखा के यहां पर किल एट जी में डॉट फॉर्म उन्हें लिखेंगा यहां पर सर्विसेइन अपने अब लिख दिया यह फोन नमबर इक दो तीनचार पानचाइए साहए आठ नौ दस अब आपने देट आफ बर्थ लिख दी यहां पर मेल क्रिकेट मैंने क्या लिख दिया मैंने लिख दिया पर बीचों पी ये लोपार ने करा रजिस्टर टेटा इंसरेट सब्सक्राइब करेंगे क्या लॉग इंदर आप देखेंगे अब आपको क्यों प्लेट का और यह तो मैंने आपको बताया अब आप इसको जन्रलाइज मेनर में आपके साब से यूज़ कर सकते हूं जरूरी नहीं कि आपको यहां पर डिरिक्ली आये है और यह व्यू लिस्ट पर यह दिखाना था अपने को नाम ही दिखाना था कि वेलकम और यह इसको क्या करना चाहरे थे हैं यहां पर अपने को ऐसा करना था कि यह जो पज़ें मैं लिखा है पर लिहां लिएव्यु डोट ह्टी एमिन मैं अलिएहां बार इसको सेग्ट किया Mi경 यहां पर वाध यहां पर अपन यहां पर वापले से इस पर प्रुफाइल或 क्या करेंगे यहां ही तो आप यहांपर पर आये हो तो प्रोफाइल पर कि आप फिर मिदिखानी यहांस अपने में पर यहां पर यह डेटा नहीं दिखाना था वो onde बीओुलित पर जाते तो ही डिकता कि बिढ़ा उस चेस में अपने और क्या करना था औप जो सेशन भी मैंनेज किनना पड़ीगा को तो इसके लिए को हटे स।ो अब बैशन ङराश ये आता है में अटे आटént है वीव tool करूंपर सेशन इस्टोरेई विल्कम निन वेयं है रहें गोंगता सकते हैं, है कुम सब्सक्राइब को करन cent क्या है.. कुछ करना है क्या कैसी सबम् ich है भाषए कुछ या यह चाह जए कि भी सब्सक्राइब कर दिए संस्य सेवस्टेण पर नाम लिखंगे अब जो भी आएगा उसका नाम लिखेंगे आप और उसे वाद में लिखा है वी लिस्ट जब वो इस पर क्लिक करें तो उसको लिस्ट लेखें को पने करेंगे क्या है तो अपने को सेशन स्टोरीज ship देखना है तो तो दू चीज़े लिता है लो परामेटर आपने को बस परामेटर देखना है की कि क्या लेकिनगे यी जैश। टूरेश सेट ऐटम फैर्शन इस टूरिज है जैट इन तो अपने के बाद में यहां आने के बाद में इसको तो कमेंट करते हैं और यहां पर आने के बाद में अपने क्या लिखेंगे से लिखेंगे। फेकर हैं यहां पर लॉट उलकार करेंगे हैं यहां पर इमेल.वेलू और अब यहां आने के बाद मैं शूरेश् है तो यहां आका माने लिखा है मैंने लिखा है mere script script के अंदर में में क्या लिखूँगा ? मैं लिखूँगा है 그 search के Safe Storage dot and get item में मैं लिख दिया e-mail मैं resent email को क्या देगा यहां पर Buncak first email यह मेरे को email देगा और हमेडिक है घरिंन देगा उसी इमेडों को पन क्या करवाएंगे याँ पर रप्रिंट करवाएंगे हैं और रवारे के लिए लिए कि अलए कि या document.write से प्रेंट होगा document.write document.write मैंने अप़ी क्या लिख दिया लेखा है इमेल अब यहां आकर आप देखो अपकी अप्लिकेशन कहां थी एप्लिकेशन जैसे लोकल दिरिश्था नहीं हो आपका वैसे आपके वसमें session storage होता है session storage में आप देखेंगे हैं यहां पर यह कुछ set ही नहीं हुआ है session storage dot set set नहीं हुआ यहां पर hmm अच्छा आपने छलाया ही खाँ अभी अपने लॉग-इन करा ही खांँ कि शैब किया बनाते यहां पर यहां आने के बाद मैंने क्या किया अपन यहां पर आये, ह्यां पर आये, Login, Login को मैंने क्या लिखा है, केलविन, केलिबिन, एडड़िछ, जीमिल डॉट कॉम, केलिबिन, केलिबिन, एड़िरेट 123, मैंने करा, Login, इंचे, हैं, यहां पर आये, no take care email id or password is wrong k-e-l-v-i-n ये था ना उपना k-e-l-v-i-n kelvin at the rate 123 k-e-l-v-i-n at the rate 123 अब क्यों सब कोई रॉंग मुलेगा च्या अब आते वापस हैं यहां पर बनाए यहां पर माय स्क्रिप्ट पर यहां पर आए अगर अलर्ट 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 लिखा यहां पर पर पंद जो उसको पंद चेक करवारे थे लॉग-इन के लिए कि अज़िए कि नहीं नहीं यहां से अशने स्रोज में तो कौम ही था ना अपका कि अगर यह कंडेशन मैच करती है कि लॉग-इन वाली कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए किसन से लॉग-जाओ तुक है अपने यहां तक तो आये अब यहां तक आने के बाद में अपने लोकलिकूलेट गेट इंटरी इपने पास पर डेटा तो मिल रहा था और देटा ओफिंडेश दोट इमेंड इकवशो इकवल्स टू वेल्व एन डीटा ओफ एंडेंस डॉट पास्वर्ड कि अब वाले पर चला रहे है अभी ऐसे कि अब यहां पर आए मैंने इसको रिफ्रेश यह अब यहां पर है राइट अब यहां है यहां करा है यहां पर अपर आए मैंने करा ओके वेलकम ट्रेट जीमील डॉकर आगया उपर ना वो दो ब्राउजर खूलने से तो पता नहीं क्या था यह वेलकम केलिविन अट्रेट जीमील डॉकर माइगा अब आप जिससे भी लॉगिन करेंगे उससे उसका नाम आ जाएगा अगर आपको देखना है तो आप क्या करेंगे यहां पर अपने लेका यहां पर अपने लेख करेंगे यहां पर आएगे यूए लिस्ट पर आपट लेक करेंगे तो यहां आप अब यह तो जो मैंने आपको बताने इपने जनरलाइज बताए जनरलाइज मतलब कैसे कि मुझे यह बताना था लॉग इन कैसे करवाते हैं जो डेटा आपके पास में है उसकी लिस्ट कैसे दिखती है इसमे अपका question यह नहीं होना छी जिए कि Sir Andrew ने जब login किया तो इसको बात के सारे user की list को दिख लिए तो अपने को main यह नहीं दिखाना है में मेरा यह परपस नहीं है कि किसने login किया किसकी list दिख लिए में परपस बस यह है कि एक user अपने आपको register कर रहा है, वो login कर पा रहा है, login करने के बार में session तो कोई लिस्ट भी देख पा रहा है इसको कैसे मोवट गरेंगी ञासे helpful कि एक style अप indigenous करेंगे ना, अप ऩुर्ट कि प्रोडक्स अपने के प्रोड़क को अपशन मिलेगा,qlick करेंगे जैसे आपने register कर के डेटा को सेट करवाया वैसे ही आप एड प्रोड़क्त की डिदेल्स लिखकर आप उसको एड करेंगे फिर आप व्यू लिस्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको उधर से पूरे प्रोड़क्त की लिस्ट दिख जाएगे कैसे दिखाना है जैसे मैंने यह नॉर्मल लिस्ट करना चाहिए कि ईस्को आपको और एक्सप्रोड करना है और आगे लएक जाना है तो आप इसके ऊपर एक या लिक्त ऑप्षन कर आग Peak स्टेंब आ जाएगा जैसे ही admin सबकी list दिखेगा उसको deactivate करना है उसने आपको deactivate कर दिया तो आपको उसमें false से चले गया जब आप login करेंगे तो यह चेक करेंगा कि email id पासवर्ट के साथ में status true है क्या अगर हाँ आप login कर पाएंगे और status false हुआ तो आप login नहीं कर पाएंगे मेरा सिर्फ generalized manner में यह concept है आपको बताने का अब अगरे बात करना क्या है तो अपने को यह करना है कि अब यहां पर जैसे जो भी user है जिसको मैं क्लिक करूं update पर तो उसका option update का अनेबल हुजाना चाहिए मतलब कैसा क्लिक करने पर उसका data को एक form में दिख जाना चाहिए त्वे अब बताओ वो कैसे करेंगे अपने आप तो कि यहां आने के बात में अपने को को जो data है है नहीं उसको अपडेट कर वाना बतलब अपने को यहां पर क्लिक करने पर क्या करवाना है एक form open करवाना है प्लिक करने पर अपने को एक पॉपन करवाना है तो अपने आते हैं यहां पर फॉर्म के साथ हमें ठीक यह पॉपन करवा देंगे लेकिन पॉर्म के साथ में डेटा भी आपको आपके लाकर दिखाना है तो अपने काम करते हैं अपन आते हैं यहां पर किस पर आपके यहां पर आपको लिस्ट दिख रही है यहां पर आपको आपके आइटम्स की लिस्ट दिख रही है यह है अब इसमें आप एक काम करें पहले तो चेक तरो कि आप जिस पर क्लिक कर रहे हो वह इंडेक्स भी सिलेक हो रहे की नहीं हो रहा है क्योंकि है क्योंकि एक में टास्क है कि आपने सिस्क्रीद को प्रभी सौना ठीक है लिखेंगे यहां पर लिखेंगे अपना जो भी इंडेक्स है आप यहां पर लिखेंगे इंडेक्स कि देखते हैं आप यह प्रिंट होगा यह कि यह लेकिन यह तो था ही आ रहा है कि अ कि कि समें इत्री आ रहे है कि कि अध्री नहीं आना चाहिए नहीं यहां बत अपने को जो आपन सेलेक्ट करें वो आना चाहिए आप अगर आपको यहां पर तो नई देश का कैसे यूज़ करोंगे आप कि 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 पर आप जिस पर भी क्लिक करेंगे जीरो आया तो आपने क्लिक किया वन आया आपने क्लिक किया तो आया जब यह है मैं उसको क्लिक कर रहा हूं तो मैंको इंडेक्सिंग तो मिल रही है इंडेक्सिंग मिल गए तो फिर तो अपन सब कुछ कर लें तो आपको यह देखना है कि आपको इंडेक्स को मिलने पर अपने को यहां पर यह करना है कि कि अपन उसको अपर किसी पेज पर लेकर जाना चाहते हैं अभी देखो यह आपको यह पेज दिख रहा है और यह पेज ऐसा कुछ दिख रहा है आपको लेकर जाता हूं और दिक्का देखिए आप उस पेज पर से उसका डेटा निकालोंगे कैसे अगर अपन वहां पर लेटा निकालना चाहें अगर अगर अपन बात करें कि अपन काम ऐसा कर सकते हैं आपर यहां से देखो कि है जो हेजा रिएफ देखे रखा हूए है तो यह एक रिएफ भी नहीं अपना ऐनकलिक पर ही जो मैंने अलर्ट लिखा था इसके मैं फंक्शन को कॉल करवा देता हूं यहां पर तो फंक्शन को कर वादेते हैं अपन अपने लिग या है क्या माइफन अपडेट फं लिखा है यह अपडेट फं लिखने से होगा कि अपडेट फं को तो अपन यहां पर आते हैं यहां आने के बाद में अपने के बाद में यहां पर आए यहां आने के बास में ने एक function बनाया और मैंने क्या लिखा यहां पर नाफ sûrम्ण की यह पडेट फन- और अप्डेट का अपने क्या दिकिया है पर इंडेक्स अब अपनिए देखे लिए यहां पर ने को इंडेक्स मिल रहा है एक रहा है हैं टैटि आपर है रहेcohol करने को अपने को इंडेक्स है जै यहां यहां पर अपने काम करते हैं यहां पर अपने को पूरा डेटा निकालना है इंडेक्स तो आगे आपने पास में आपने के बाद में लिखा है क्या तो मैंने लिखा है यहां पर व्य डिटा और येंट ट्यार आईय अटाट अपने क्या करेंगे तो डीतव पर आने के बाद में और सिंद्फ में比स्ट इसनमें पूल था नहां पूंड कि आव gi तौद हाँ के अपनिया पर काम करते लिए ना अभीज कर देटेटा रॉठ ऑग्रणत्थ लिखे लेते हैं पर अपर और ने लिखा अलर्ट में अपन क्या लिखते हैं यह आपर डेटा यह तो अपने यह लिख दिया इंडेक्स यहां पर data इंडेक्स लेखा डॉट् और्ट उसर नेम से च्छेक कर लेते है यहांपर राए मैंने करा index वन कि है आने अपने डियटा तू आ गया है अब लेकिन अपने को इस डेटा को क्या करwaना है तो अपने डियटा को अपने इस xampe open करवा तो अगर आपन बात करें यहां पर इसकी ब्रेख द्राइन की तो आपन यहां पड तो आ कि आपने को आपने तो देके रखा हुआ है और अपने यहां पर है चारिएफ भी देके रखा हुआ है तो अपने काम अगर ऐसा करें कि कि अब अब सबसे पिले यहां पर यह देगे रखा हुआ है इससे अपन अब यूपी डीडी अपडेट डॉट स्टी एमल अब डॉट स्टी में वाले पीश पूर अपने सो क्लिक करूँगा तो यह फंक्शन चलेगा और वह एचार यह यह उसको आपर ट्रांसफर कर देगा अब हो अब अब है अपने अपर अब्डेट डॉट ॉट स्टी एमिल पर वह अपडेट डॉट एश्टी मेंट इसके बाद में अपने जो यह विव के ऊपर लिखा था ना यह थम न इतना वाला section बस यह main menu main menu की ओपर सी डेस चाले हुआ है यह main menu का बात मुश्मेंड इसे copy किया अपने update वाले पर आये यह main menu जो था न यह मैंन मेनड UX वालब ने इसको paste रह दिया इसको save किया पर आते हैं यहां पर इसको रिफ्रेश किया मैंने इस पर क्लिक किया एंडेफस One आया जैक्सन आया है फिर आप यहां इभी करना है यह यह रिहान नहीं दे तो इसके आओ आप बैटके आरहम से कर सकते हो जो कि फॉर एक्जांपल अगर आपने ऐसा पांच सेशन में यह काम करेंगे तो मेरे पास पांच सेशन मुझे तो फाइव आर्स लेकिन आपके पास में 24 इंटू 5 मतलब 120 आर्स है आप 120 आर्स में बैटके वह डिजाइनिंग अगरा सब करेंगे और फाइव आर्स में बैटके मैं आपको फंक्शनिटी बता रहा हूं यह आप खुद सोच सकते हैं 120 घंटे और पांच घंटे एक इसो पंद्रह इंटे आपके बास में एकस रहा आते हैं यहां पर और यहां आने के बाद में , आपडेट वालएolit। पैम करेंगे क्या है यहांपर अपन एक काम करते हैं इसको भी यह कैओ हजिड़ा हुआ है और झांव फउम करेंगे करह यहां पर मैं जाता हूँ कि यहां पर मीरा data आ जाए तो उस data को लाने के लिए आपने करेंगे कि यहां पर मैं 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 क्या करा मैंने लिखा local storage dot set item और set item में अभी है पन क्या कर देते हैं है यहां पर अबदै्ट डेटा करके मैंने यह बंपुमकर करके मैंने कश्चा दिए किया ये अपना है और कॉपिस्ट करोडिया अभीछ nå और इसमें चेंज होंगे अभी सिर्प ग्रॉस रे कर लेकिन अब इसमें भी कैसा उसको आपको जेसन.stringify में पहुचाना पड़ता है न अब लिखा जेसन.stringify और यहां पर आकर आकर आपने इसको क्या कर दिया है यहां पर आकर मैंने का लिखा यहां पर यूजर नीच यह मैंने लिखा यहां पे. रिसिव यूजर नी.। Rob यहांपने काम करते हैं यहां पर इंडेक्स वाले पर नई वर यूसर नेम में पर यूसर नेम में आपको देखे रखा हुआ था यह मैंने यहांपने नाम रदिया, right? मैंने यह ऐसा कर दिया और यहाँ पर आकर अपन क्या कर देते है तो यह OBJ कर दिया है, मैंने आसा ऑप्जेक को पास कर दिया, हाँ लिए? अब यह ऑप्जेक को पास किया है, तो, आपने जनरलिए आपर आरे को पास करते हैं ना, area of object, और वो object पास करेंगे तो उदर में को मिलेगा क्या अगर अपनों को यह दीखना है अब उसको सेब करते हैं अपना आते हैं यहां पर यहां आने के बाद में अपने काम करते हैं यहां पर मैंने करा है अपना क्या जेसन.parse और यहां पर मैंने क्या लिख लिया local storage dot get item और get item में आपने क्या लिखेंगे है हम पर मैंने बदल क्या लिखा था update update data यह अपने ऐसा लिखा और ऐसा लिखने के पार मैंने क्या कर दिया है हम पर अब अब यहां पर आए अब आपको ऐसा दिख रहे आपने इस पर क्लिक किया आप इंडेक्स टूपर आए आप यहां पर आए आपको मिला नहीं अब्जेक्ट ऑब्जेक्ट अब्जेक्ट एबीसी किसमें था अब यहां पर आपको ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट मिलाए ना अब लेकिन यहां पर अपने को ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट मिलाए ना अब लेकिन यहां पर अपने को ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट नहीं अपने को यहां पर कैच्छ किये था जेसें डॉट पार्स अपने इसकों काम करें अगर मैं इसकों आपर आप डार्टली ही एगर प्रेंट करवाना चाहूं इसके पॉपी किया अब अब यहां से अब अब जेट मिल रहा है अब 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 जेट मिल रहा है तो उस अबजेट को अब बनने क्या कर रहा है आप पर अब पर पार्स कर लिया यह ना तो आपने को फंप यहां पर रिखना था मेरे साब से अब यहांपर आये, मैंने इस पर update पर click किया index 1 section connection अब यह Jackson अपने को यहांपर मिला तो अपने को करना किया है यहां पर angles अपने को क्या करना है यहां से copy किया करेंगे यहां पर मैंने लिखा है document.getElementById और वहां पर क्या लिखा हो था यूजरनेम लिखा हुआ है न डॉट मैंने लिखा है यहां पर क्या वैल्यू इक्वल्स्टू मैंने इसको पेस्ट किया अब आते हैं यहां पर जैक्शन लिखा हुआ मिल गया यहां यहां पर आगया आपको आप वैसा अगर किसी और कि उससे लिखना चाहते हैं तो आप एक बार देख लो अपन स्टार्टिंग से आ जाते इसमें एक बार और बैक करते अपन यहां पर रहे लॉग इन लॉग इन पर मैंने क्या कर रहे है यहां पर मैंने लिखा केल्विन एक इडरेट डॉट कॉम मैंने लिखा यहां पर kelvin करने कर लॉग नोग इन करकि वैलकम केल्विन डॉट पर इंड्रेट गॉटॉट पॉम मैंने कर आ व्यू लिस्ट आप को लिस्ट के पर बटन पर क्लिक कर रहा हूं जैसे मैंने इस पर बीक्लिक किया यह तो अपना हटा देंगे इंडेक्स हो यह अपन यहाँ पर आगए और यहाँ आने के बाद में आप देखेंगे आपको लिखावड हुआ यह चैज रहे हैं वैसे आप पूरा डेटा देखर आओगे तो पूरा डेटा यहाँ पर अपका सेट होगा फिर उसके बाद में आपने इस पर सेट करेंगे और उसको पिर अपना अब्डेट कर्वाएंगगा तेखेंगे अवाज लेक्त आपको जहरे सेच्टि का बीएकि पे लिखेंगे और एफ तो